असलाम लेकुम फ्रेंग्स अमीद है आप सब खेरियस से होंगे और आज सुबा से ही बहुत फ्ली प्यारा मोसम हुआ वा था अचली जैसे मैंने आपको रिसेंटली वाकेंड के बड़े बड़े ओलों की जो वीडियो शेयर की थी उसकी वज़ा से मुझे लग रहा है कि पूरे मुल्क में काफी ठंडक सी हो गई है और लहोर में भी सुबा से बारिश तो नहीं हुई जैसे ऐसे होता है अमोमन के जैसे ह अगले दिन लाहोर में अब बारिश के कोई इमकानात नहीं है लेकिन मौसम काफी ठंड़ है इसलिए मैंने आज सुबा से ही गार्डनिंग की है काफी जो डेड प्लांट्स थे क्यूंके अगे अब खिजां का मौसम आ रहा है तो सारे ठंड रहे हैं वो सारे निकाले अपन काटी ताके वो मैं अब आगे सर्दी आ रही है काफी प्लांट्स मुझा जाएंगे डल हो जाएंगे तो जब तक वो फ्रेश है तो किसी एक की मैं आपके साथ वीडियो शेयर करती हूं उसके वारे मैं आपको बताती हूं तो मैंने स्लेक्ट किया है यह जो आप मेरे पीछ तो स्क एंचा डिभा से और भड्यागना यह गुल्चेन का इसको बिलचेन की किती एग माली बाभाना हम शेशचर को डकिन यह और बातेनीकल नेमे आप कुगल कर सकते है और इसके बाहिक यह मैंने छोटा लगाया था और यह चौटा लगा तो सफ्सकि यह का प्यादि कर कुछबू मैंने कभी नहीं ऐसी महसूस की आप कभी इसको सुंगें और महसूस करें आपको इतना कोई सूधिंग और रिलेक्स आप फील करें और इसके बारे में बहुत सारे लोग शायद नहीं जानते के ये कटिंग के थू भी लग जाता है प्लांट तो वह मैं आप से साथ अब शेयर करती हम तो चलें करते हैं यह है गुले चीन का प्लांट और सबसे पहले तो मैं आपको इसके फूल दिखा दू यह देखें इसके यह फूल है और इसकी कई वराइटीज होती हैं पिंक कलर के फूल भी होते हैं और और इंच कलर के भी और चोटे भी और बड़े इसकी काफी वराइटीज हैं गुले चीन की मेरे पास इस वकत यह दो वराइटीज ही हैं और कुछ के पत्तों से भी आप डिफरेंशियेट कर सकते हैं कुछ के पत्ते जो हैं वो आगे से बिलकुल राउंड होते हैं कुछ के यह जैसे मेरे पास हैं यह बिलकुल बनानास की तरह नोकीले होते हैं और इसके कुछ के फूल जो है वो काफी बड़े फूल होते हैं यानि काफी इतने बड़े जैसे ये तो इतना सा ही है और इतना ही रहता है ये कुछ इतने बड़े भी फूल होते हैं कुछ पिंक कलर के होते हैं वो भी बड़े भी होते हैं और चोटे भी और ये मैंने कोई 100 रुपी का छोटा सा प्लांट लिया था और ये बड़े पॉट में लगाया वाई या आगे जो है काफी ज़्यादा फैली वी है स्वीट पुटेटो वाईन ये बड़ा पॉट है इसमें लगा वाई और इसकी आप हाइट देख लें कि इतना ये बड़ा ह ये बड़ा बाईन होगी और फैर मैंने इसको उपर से काटा भी है और इसके अंदर वो ही मैंने आम मटि यूस की है Рेत भालू मिट्टी है जो के एक तोड़ा मिलता है मतलब एक पूरा बोरा मिलता है नरसरी से वो और उसके अंदर थोड़ी सी गोबरखाट और बस कभी क अभी मैं इसके अंदर डी एपी डाल देती हूं छे महीने बाद और अगर इसके पत्ते यूं ब्राउन होने लगें इस तरह से जैसे यह हो जो भी इसके डेड़ प्लांट्स हैं या पीले हो जें और डेड़ लीव्स हैं सौरी तो आप वो निकाल दें वक्त जैसे डेली बैस आप पानी की कमी ही ... तो आप पानि इसको ज्यादा दें और कभी कभी ऐसा होता है यह देखी पत्ले कटें प्त्क्त होते हैं ओदेलोगे में वो पहले बी लैमड़ा سप्डे आप लैंल और आप इसको कर सकते हैं एक मेहीने बाद इसकी वैसे सारे प्लांट पे ही आप एक दफ़ा लेमडा स्प्रे कर दिया करें और इसकी जो मोस्ट इंपॉर्टन बात है वो ये कि ये बहुत असानी से कटिंग से लग जाता है और इसके कई आप प्लांट्स बना सकते हैं लाइक जैसे ये है इसको आप कहां से कटिंग करें ये एक इसका अलग से निकला है ये आप फुल यहां से तोड़ लें या इधर से तोड़ें या जैसे ये एक अलग से टहनी है ये तो इसको आप यहां से तोड़ेंगे फुल इस को डिरेक्टली आप जमीन में लगा दें या किसी पॉर्ट में चोटे पॉर्ट में लगा दें और मैंने ये देखें ये लगाया भी है किसी फ्रेंड के घर था वो पिंग कलर का गुले चेंड था और चमपा कली ये देख सकते हैं आप इसके अंदर फरक के ये वाला लंबे पते हैं इसके और इसके ये राउंड पते हैं इसके उपर जो फूल लगेंगे वो पिंक कलर के थे तो उसने मुझे इसी तरह चोटी सी शाख दी और ये मैंने लगा ली और ये लग गया पहले इसके सारे पते जड़ जाते हैं मैं आपको दिखाती हूं जो मैंने दूसरा लगाया वह फिर इसके नए पते निकलते हैं तो इसका मतलब है कि ये चल पड़ा है ये मैंने किसी फ्रेंड के लिए लगाया है एक शाख तोड़ी उसकी और लगाया और इसके थोड़े दो दिन के अंदर इसके पते यूं जड़ गे अब ये नए पते इसके निकलेंगे तो फिर मैं आपको बाद में इसके अपडेट्स दूली और ये देखें ये सनेल्स कितने ज़्यादा प्लांट को खाते हैं तो ये सनेल आपको नज़र आए आप ये निकल दें और इसको आप हर महीने गोड़ी भी करें 15 दिन बाद करें सर्दियों में ये है कि एक महीने ब दाली है दो या तीन दफ़ा क्योंकि मैंने इसके अंदर मटी ही वह भालू मटी और गोबर खात को मिक्स करके डाले थी हैं इसकी उपर मैं स्प्रे कर देती हूं महीने बाद या 15 दिन बाद वो डिपेंड़ करता है कि अगर इसके पते टेड़े हो रहे हैं तो मैं जल्दी स्प्रे भी करते हैं और इसके उपर आप शाम को शावरिंग करें पानी की और फिर प्यारा भी लगता है और पते भी साफ सुथरे रहते हैं और इसको आप जमीन में भी लगा सकते हैं जमीन में ये है कि ये काफी हाइट पकड़ लेता है और द्रक बन जाता है मैंने इसको पॉर्ट में ही रखा है और इसके फूलों को आप पानी में रखें साइड टेबल पे रखें बहुत ही खुश्पुदार होते हैं तो यह था हमारा आज का बहुत ही खुबसूरत सा और बहुत इजी टू ग्रो प्लांट उमीद है आपको यह अच्छा लगा होगा और आप इसको जरूर लगाएंगे और प्लांट बहुत अच्छे फ्रेंड्स होते हैं और यह वह प्लांट है जो आपका जिंदगी भर साथ आपका दोस्त बनके रहेगा अपने दिल को साफ रखा करें और खुश रहें खुश्यां बांटें तो हमेशा आप अच्छे अच्छे ही नजर आएंगे खुबसूरत नजर आएंगे और हमेशा की तरह मुझे अपनी दों में याद रखिएगा अलाहापीश